हेलो एव्रिवन वेल्कम टू माय मौर्णिंग कोकिंग ब्लॉग तो कैसे हैं आप सब आज मैं आलो गोवी की सबजी बनाने वाली हूं बहुत ही सिंपल है दाल और चावल के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में बहुत ही लाइट इड़ बनाया है मैंने तो देखे मै मैंने कैसे बनाया है सबसे पहले तो तेल डालेंगे उसमें जीरा सुखिलाल मिच तेज पता और प्यास डाल के भूल लिया है इसके पाद हम डालेंगे गोवी और गोवी को ढख कर लो हीट पे पकाएंगे कुछ दिर ऐसे ही तो वह सॉफ्ट हो जाएगी तो जलेगी भी न पकाएंगे और उसके पाद हम ढालेंगे नमक अँप अर्ह Verf गिया पॉडर दालेंगे us मिचम पॉड गर 맞는 जीरा मिच पोडर डालेंगे जीरा पॉर्ड दालेंगे तो लाल मिच पॉर्ड डालेंगे और आब इस से मिक्स कर लेंगे अच्छे से doc तो इसका चींच लग रहा है तो अब हम इसमें टमाटर डालेंगे मैंने यहां चार स्मॉल साइज के टमाटर लिए है तो आप इसी ताम में ट्रैम टमाटर आप डालिएगा तो बेश्ट रहेगा और मैं आलू डालूंगी यह बॉयल्ड आलू है वह भी चार है मेडियम साइ जैसके और मैं डालूंगी कसूरी मेथी काश्यूरी मेथी डालिए टेस्ट अच्छा लगेगा और मैं डालूंगी मीट मसाला आप चाहे तो गरह मसाला ले सकते हैं जो लसुन प्याज नहीं खाते हैं और उसके बाद हरा धनिया और ढगके 5 मिनेट पका लेंगे फिट से औ और उसके बाद मिक्स कर लेंगे अच्छे से हमारा कोवी आलू बनके तयार है वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए